कि आप उमीद करते हैं लेकिन क्या उपको पता है कैसी सबजी जिस से आप हमेशा के लिए जवान हो सकते हैं यानि कि जवान दिख सकते हैं, आप सोच रहे होंगे आखिर में ये क्या बात कह रही हूं, लेकिन हाँ ये बिलकुल सचाई है, एक ऐसी सबजी जिसके अंदर छुपा है जवानी का खजाना, यानि कि हमेशा आप जवान आए सकते हैं, दोस्तों क्या आप भी लोकी के बीच सबसी, सूप या जूस बनाती हैं? यदि आपका जवाब हाँ है तो आज से ही लोकी की उप्योग का तरीखा बदल दो, लोकी की तरहां इसके बीच भी बहुत लापकारी होते हैं, तो चलिए बताते हैं इसके क्या-क्या फायदे हैं, लोकी के बीच में फाइबर, जिंक, विटामिन B, कैल्शियम, मैगनिशियम, एंटियोक्सिडेंट भरपूर मातरा में होता है। इसके सेवन से इम्मूनिटी बढ़ती है। मेटाबॉलिजम पाचिन तंतर अच्छा रहता है, कपस की शिकायत नहीं रहती और भूक को कंट्रोल करने में मददकार है। लौकी का जूज, सूप या सबजीन या मित्रोप से खाने से वजन भी कम होता है। लौकी के बीच खाने से दिल दुरुस्त रहता है, हड़िया मजबूत बनती हैं, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है, शुगर लेवल बढ़ता नहीं। लौकी के बीच में मौजूद विटामिन E और केराटेन स्किल और बालों के लिए भी फायदे मंद है। लौकी के बीच खाने से स्किन पर जल्दी जुरिया नहीं परती, इसकिन का गलो बढ़ने के साथ साथ बाल, काले, घने और लंबे भी होते हैं। लौकी के बीचों को आप सुखा कर लंबे समय तक इस्तिमाल कर सकते हैं। कड़वी लौकी खाने से उल्टी, डायरिया, पेट दर्द, फूट पॉजनिक के समस्या हो सकती है। इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर से जरूर कंसर्ट करें। अपने आप ही अपनी डॉक्टर ना बने। यदि आपको लौकी का जूस सूट नहीं करता तो इसका सूप भी पी सकते हैं। जिन लोगों का बलड डप्रेशन जरूर से कम रहता है। उन्हें लोगी का ज्यादा इस्तिमाल नहीं करना चाहिए। यदि आप रोजान असुभा लोगी का जूस बीना चाहते हैं तो पहले डॉक्टर से कंसर्ट कर लें। लोगी की सबजी, कौफते या हल्वा बनाते समय, इसमिट प्यास, टमाटर, आलू, चना, डाल, खी, दूद जैसी कई चीज़े पढ़ती हैं। इसका फायता यह है कि लोगी का सेवन सीमिक मातरा में हो पाता है और अधिक सेवन से होने वाले नुकसान से भी बचा जा सकता है। अधिक करते हैं वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कॉमेंट करें और बैल आइकन का बटन दबाना बिलकुल न भूलें।